तो eye flu होने के क्या कारण हैं? दरअसल मानसून के मौसम में कम ज़्यादा टेम्परेचर और उमस होने के कारण बैक्टीरिया वायरस तेज़ी से फैलते हैं और इन बैक्टीरिया वायरस का एलर्जिक रिएक्शन ही conjunctivitis यानी eye flu का कारण बनता है। eye flu होने पर क्या करना चाहिए? सफाई का विशेषता से ख्याल रखना चाहिए। अपने द्वारा या मरीज द्वारा प्रयोग किए गए वस्त्रों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। अपने हाथों को बार-बार धोना चाहिए। नॉर्मली इसमें एक से दो सप्ताह तक का समय लग जाता है और किसी भी संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में ना आए या उसके द्वारा प्रयोग की गई चीज़ों को यूज़ ना करें। और eye flu में एंटीवायरस नहीं, एंटीवायरल दवाएं काम करती हैं। और आई ड्रॉप के बाद में बहुत तेज़ी से या तेज़ी से पलकें न झपकाएं। और eye flu की स्थिति में मोबाइल, कंप्यूटर, टीवी आदि का प्रयोग भूल कर भी ना करें। जितना संभव हो उतना सोएं। इसके अलावा स्वस्थ भोजन खाएं। और eye flu की स्थिति होने पर आप ठंडे पानी की सिकाई कर सकते हैं, यानी फ्रिज में रखे हुए ठंडे पानी में रुमाल को भिगोकर निचोड़कर आंखों पर रखें, इससे आई इन्फेक्शंस कम होता है। और आंखों के लिए ये ठंडे पानी की सिकाई आप दिन में तीन से चार बार कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट लेंसों से आपको बचना चाहिए, आई मेकअप यूज़ नहीं करना है और टेप वाटर से आंखों को नहीं धोना है। और सबसे बड़ी सावधानी यही है, आपके आसपास या आपके कार्यस्थल पर किसी को आई इन्फेक्शन है तो उससे दूरी बनाकर रखें। और उससे भी उत्तम उपाय है कि आंखों पर आप काला चश्मा लगाकर रखें। संक्रमित व्यक्ति के किसी भी कपड़े को प्रयोग ना करें। तेज रोशनी में निकलने से आपको बचना है। ठंडे पानी की सिकाई आपको बहुत ही लाभ देगी। और संक्रमण की स्थिति में अपने तकिए और चादर को आपको हर दिन धोना है और दूसरे का भूल कर भी प्रयोग नहीं करना है। इसके अलावा कुछ सावधानियां बरतनी आवश्यक हैं। eye flu की स्थिति में खट्टे फलों के परहेज से और प्रोटीन डाइट से आपको बचना है। खाने में नमक और मसालेदार खाने का सेवन कम से कम करें, क्योंकि नमक और मसालेदार खाना आंखों में जलन और सूजन को बढ़ा देता है। और अपने भोजन में सलाद और फलों की मात्रा अन्न से ज़्यादा रखें, इससे बहुत ही जल्द आपकी आंखों को राहत मिलेगी। तथा हर रात्रि को संभव हो तो त्रिफला का एक चम्मच चूर्ण लें और उसे चम्मच इसबगोल और एक चम्मच देसी खांड के साथ मिलाना है और रात्रि में उसे गर्म जल या दूध के साथ अवश्य लें, इससे भी आपको तेजी से राहत मिलेगी। तो इन सारे घरेलू उपाय से भी आप आंखों की इन परेशानियों को दूर कर सकते हैं।
और कभी भी अपने पास से उल्टी सीधी एंटीबायोटिक दवा या आई ड्रॉप अपने आप न लें। हमेशा योग्य चिकित्सक से ही आवश्यक दवाएं जैसे आई ड्रॉप या इसके अलावा मेडिसिन लें, क्योंकि इसमें एंटीवायरल दवा ही काम करती हैं जो स्पेशली आंखों के लिए होती हैं। और आंखों के मामले में बिल्कुल भी लापरवाही ना करें, क्योंकि आंखें मानव जीवन का एक महत्वपूर्ण अंग है। और अगली वीडियो होने वाली है अत्यंत महत्वपूर्ण, जिसमें eye flu के आयुर्वेदिक उपचार के लिए हम चैनल पर आमंत्रित कर रहे हैं Ayurveda के विशेषज्ञ को, जो आपको eye flu के आयुर्वेदिक उपचार और सलाह देंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, साथ ही शेयर भी करें सभी के साथ।